आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है कार्यक्रम आजकल विषय स्वतंत्रता के अमृत महोत्सव पर विशेष आजादी की ऊर्जा का अमृत। आलेख प्रो. संजय द्विवेदी, महानिदेशक, भारतीय जन संचार संस्थान, नईदिल्ली। आजादी के पिचहत्तर साल का अवसर अब दूर नहीं है। हम सब इसके स्वागत में खड़े हैं। ये वर्ष इतना ऐतिहासिक और गौरवशाली है, देश इसे उतनी ही भव्यता और उत्साह के साथ मनाने की तैयारी कर रहा है। भारत के प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने दांडी यात्रा की वर्षगांठ पर 12 मार्च को राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की कर्मस्थली गुजरात से आजादी के अमृत महोत्सव की शुरुआत की थी। ये हम सभी का सौभाग्य है कि हम आजाद भारत के इस ऐतिहासिक कालखंड के साक्षी बन रहे हैं। हमारे यहाँ मान्यता है कि जब कभी ऐसा अवसर आता है तब सारे तीर्थों का एक साथ संगम हो जाता है। आजादी का अमृत महोत्सव एक राष्ट्र के रूप में भारत के लिए भी ऐसा ही पवित्र अवसर है। ये वो अवसर है जब आजादी के असंख्य संघर्ष, बलिदानों और तपस्याओं की ऊर्जा पूरे भारत में एक साथ पुनर्जागृत हो रही है। ये अवसर है देश के स्वाधीनता संग्राम में खुद को आहूत करने वाली महान विभूतियों के चरणों में आदरपूर्वक नमन करने का। ये अवसर है उन वीर जवानों को प्रणाम करने का जिन्होंने आजादी के बाद भी राष्ट्र रक्षा की परंपरा को जीवित रखा और देश की रक्षा के लिए सर्वोच्च बलिदान दिए। ये अवसर है उन पुण्य आत्माओं का वंदन करने का जिन्होंने आजाद भारत के पुनर्निर्माण में प्रगति की एक एक ईंट रखी और पचहत्तर वर्ष में देश को यहाँ तक लाए। जब हम गुलामी के उस दौर की कल्पना करते हैं जहां करोड़ों लोगों ने सदियों तक आजादी की एक सुबह का इंतजार किया, तब ये एहसास होता है कि आजादी के पचहत्तर साल का अवसर कितना ऐतिहासिक है। इस पर्व में शाश्वत भारत की परंपरा है, स्वाधीनता संग्राम की परछाई है और आजाद भारत की गौरवान्वित करने वाली प्रगति है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने अमृत महोत्सव के पांच स्तंभों पर विशेष जोर दिया है। किसी राष्ट्र का भविष्य तभी उज्जवल होता है जब वो अपने अतीत के अनुभवों और विरासत के गर्व से जुड़ा रहता है। भारत के पास तो गर्व करने के लिए समृद्ध इतिहास और चेतनामय सांस्कृतिक विरासत है। आजादी के पचहत्तर साल का ये अवसर एक अमृत की तरह वर्तमान पीढ़ी को प्राप्त होगा, एक ऐसा अमृत जो हमें प्रतिपल देश के लिए जीने और कुछ करने के लिए प्रेरित करेगा। अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम, महात्मा गांधी का देश को सत्याग्रह की ताकत याद दिलाना, लोकमान्य तिलक का पूर्ण स्वराज्य का आह्वान, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में आजाद हिंद फौज का दिल्ली मार्च, 1942 का अविस्मरणीय आंदोलन, अंग्रेजों भारत छोड़ो का उद्घोष, ऐसे कितने ही अनगिनत पड़ाव हैं जिनसे हम प्रेरणा लेते हैं। ऐसे कितने ही सेनानी हैं जिनके प्रति देश हर रोज अपनी कृतज्ञता व्यक्त करता है।
अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के मंगल पांडे, तात्या टोपे जैसे वीर हो, अंग्रेजों की फौज के सामने निर्भीक गर्जना करने वाली रानी लक्ष्मीबाई हो, कित्तूर की रानी चेन्नम्मा हो, चंद्रशेखर आजाद, रामप्रसाद बिस्मिल, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, अशफाक उल्ला खां या फिर सरदार पटेल, बाबा साहब अम्बेडकर, मौलाना आजाद, खान अब्दुल गफ्फार, वीर सावरकर जैसे अनगिनत जननायक, ये सभी महान व्यक्तित्व आजादी के आंदोलन के पथ प्रदर्शक हैं। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI भी इन्हीं लोगों के सपनों का भारत बनाने के लिए संकल्पबद्ध हैं। हमारे स्वाधीनता संग्राम में ऐसे कितने आंदोलन हैं जो देश के सामने उस रूप में नहीं आए जैसे आने चाहिए थे। ये एक एक संघर्ष अपने आप में भारत के असत्य के खिलाफ सत्य की सशक्त घोषणाएं हैं, भारत के स्वाधीन स्वभाव के सबूत हैं और इस बात का भी साक्षात प्रमाण है कि अन्याय, शोषण और हिंसा के खिलाफ भारत की जो चेतना राम के युग में थी, महाभारत के कुरुक्षेत्र में थी, हल्दी घाटी की रणभूमि में थी, शिवाजी के उद्घोष में थी, वही शाश्वत चेतना, वही अदम्य शौर्य भारत के हर क्षेत्र, हर वर्ग और हर समाज ने आजादी की लड़ाई में अपने भीतर प्रज्वलित करके रखी थी। जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी, ये मंत्र आज भी हमें प्रेरणा देता है। कोल आंदोलन हो या हो संघर्ष, खासी आंदोलन हो या संथाल क्रांति, कछुआ कछार नागा संघर्ष हो या कूका आंदोलन, भील आंदोलन हो या मुंडा क्रांति, संन्यासी आंदोलन हो या रमोसी संघर्ष, कित्तूर आंदोलन, त्रावणकोर आंदोलन, बारडोली सत्याग्रह, चंपारण सत्याग्रह, संबलपुर संघर्ष, चुआर संघर्ष, बुंदेल संघर्ष, ऐसे कितने ही आंदोलनों ने देश के हर भूभाग को हर कालखंड में आजादी की ज्योति से प्रज्वलित रखा। इस दौरान हमारी सिख गुरु परंपरा ने देश की संस्कृति, अपने रीति रिवाज की रक्षा के लिए हमें नई ऊर्जा दी, प्रेरणा दी, त्याग और बलिदान का रास्ता भी दिखाया। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने आजादी के अमृत महोत्सव की शुरुआत करते हुए कहा था कि कोई भी प्रयास, कोई भी संकल्प बिना उत्सव के सफल नहीं होते। एक संकल्प जब उत्सव की शक्ल लेता है तो उसमें करोड़ों लोगों की ऊर्जा जुड़ जाती है। इसी भावना के साथ हमें आजादी का अमृत महोत्सव मनाना है।